दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि root kya hota hai, यानी under root kya hota hai. देखिए मान लेते हैं किसी नंबर पर root लगा हुआ है, यानी कोई एक्स नंबर है उस पर root लगा है, तो इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि इसकी जो पावर दे रखी है वो वन अपॉइंट टू दे रखी है। यानी अगर किसी नंबर पर square root लगा हुआ है, ये क्या है हमारा square root है, square root लगा हुआ है तो उसकी म-, उसका मतलब क्या है दोस्तों कि उसकी जो पावर दे रखी है वो वन अपॉइंट टू दे रखी है, यानी उसकी घात एक बटा दो दे रखी है। इसका मतलब यही होता है। अब मान लेते हैं किसी नंबर पर cubic root लगा हुआ है, <clears throat> ये तो square root हो गया, cubic root लगा हुआ है तो cubic root इस तरीके से लिखा जाता है। यहाँ पर हम लोग छोटा सा थ्री लिख देते हैं। अगर cubic root लगा हुआ है किसी नंबर पर तो इसका मतलब ये है कि उसकी जो पावर दे रखी है वो वन अपॉन थ्री दे रखी है। ठीक है, पावर तो आप समझते होंगे। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए।